सीरीज जीतने के बाद भी पांचवें टेस्ट महामुकाबले के Playing 11 में कप्तान रोहित शर्मा ने किए हैं तीन से चार बड़े बदलाव। जी हां दोस्तों, पांचवें टेस्ट महामुकाबले में इंग्लैंड को हराकर उनकी औकात दिखाने के लिए कप्तान रोहित शर्मा ने Playing 11 में किए हैं चौंका देने वाली बड़ी बदलाव। दरअसल मैं आपको बता दूं कि चौथा टेस्ट महामुकाबला जीतने के साथ साथ टीम इंडिया ने सीरीज भी जीत लिया है। फिर भी दोस्तों इंग्लैंड को पांचवें टेस्ट महामुकाबले में बुरी तरह से कुचलने के लिए कप्तान रोहित शर्मा ने तीन से चार दिग्गजों को शामिल करके बनाई है खतरनाक भारतीय टीम है। जी हां दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि पांचवें टेस्ट महामुकाबले के लिए कप्तान रोहित शर्मा ने रजत पाटीदार और आकाशदीप जैसे कई प्लेयर को बाहर का रास्ता दिखा दिए हैं। तो वहीं पर पांचवें टेस्ट महामुकाबले के लिए कप्तान रोहित शर्मा ने के राहुल और जसप्रीत बुमराह को शामिल करके बनाई है खतरनाक भारतीय टीम है। तो आखिरकार पांचवें टेस्ट महामुकाबले के Playing 11 में कौन कौन से ग्यारह धाकड़ खिलाड़ियों को मौका मिला है, आज की इस वीडियो में आपको पूरा Playing 11 बताने वाला हूं। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एक बार और हमारे चैनल Cricket Galaxy में। आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि भारत और इंग्लैंड बीच पांचवा टेस्ट महामुकाबला कब, कहां और कितने बजे से खेला जाएगा। और इसी के साथ साथ मैं आपको बताने वाला हूं पांचवें टेस्ट महामुकाबले के लिए दोनों ही टीमों की Confirm Playing 11 है। देखा जाए तो आज का वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव होने वाली है, सो प्लीज यार वीडियो बिना स्किप किए लास्ट तक देखना। तो ऐसे में भारत और इंग्लैंड बीच पांचवा टेस्ट महामुकाबला सात मार्च को सुबह साढ़े नौ बजे धर्मशाला में खेला जाएगा। और आप यदि घर बैठे बैठे लाइव स्ट्रीमिंग का लुत्फ उठाना चाहते हो तो मोबाइल पर आपको जियो सिनेमा पर देखने को मिलेगा। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि भारत और इंग्लैंड बीच पांचवा टेस्ट महामुकाबला कब, कहां और कितने बजे से खेला जाएगा। बाकी चलिए दोस्तों, अब बात कर लेते हैं दोनों ही टीमों की Confirm Playing 11 को लेकर। लेकिन दोस्तों उससे पहले आपसे थोड़ी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप सबने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हो तो प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर दो। और साथ ही साथ वीडियो को लाइक नहीं करे हो तो प्लीज यार वीडियो को एक लाइक कर दो। तो चलिए दोस्तों, टीम इंडिया का Final Playing 11 बताने से पहले इंग्लैंड टीम का Confirm Playing 11 बता देता हूं, क्योंकि पांचवें टेस्ट महामुकाबले के लिए इंग्लैंड टीम में भी बड़े बदलाव देखने को मिला है। तो ऐसे में इंग्लैंड टीम की तरफ से पारी का आगाज करते हुए नजर आने वाले हैं बेन डकेट के साथ जैक क्राली। और देखा जाए तो दोनों ही काफी आक्रामक लय में शुरुआत करते हैं। ऐसे ही नंबर तीन पर खेलते हुए नजर आने वाले हैं विस्फोटक बल्लेबाज ओली पोप, जबकि नंबर चार पर खेलते हुए नजर आने वाले हैं टेस्ट के महान बल्लेबाज जो रूट। ऐसे ही नंबर पांच पर खेलने वाले हैं विस्फोटक बल्लेबाज हैरी ब्रूक, जबकि नंबर छह पर खेलने वाले हैं कप्तान बेन स्टोक्स।
नंबर सात पर खेलने वाले हैं wicket keeper batsman Jonny Bairstow. ऐसे ही नंबर आठ पर खेलते हुए नजर आने वाले हैं bowling allrounder Rehan Ahmed. Number nine पर खेलने वाले हैं स्पिन गेंदबाज टॉम हार्टली, जबकि नंबर दस पर खेलते हुए नजर आने वाले हैं पेसर जेम्स एंडरसन। और फाइनली नंबर ग्यारह पर खेलने वाले हैं तेज गेंदबाज मार्क वुड। तो दोस्तों ये रहा पांचवें टेस्ट महामुकाबले के लिए इंग्लैंड टीम का Final Playing 11. बाकी चलिए अब बात कर लेते हैं पांचवें टेस्ट महामुकाबले के लिए टीम इंडिया की Confirm Playing 11 को लेकर। तो ऐसे में टीम इंडिया की तरफ से पारी का आगाज करते हुए नजर आने वाले हैं नंबर एक पर कप्तान रोहित शर्मा। हालांकि चौथे टेस्ट महामुकाबले के पहले इनिंग में कप्तान रोहित शर्मा मात्र दो रन बनाकर आउट हो गए थे, लेकिन दोस्तों वही दूसरे इनिंग में छप्पन रनों की महत्वपूर्ण पारी खेलते हुए टीम इंडिया को जीत दिलाए थे। और ओवरऑल देखा जाए तो कप्तान रोहित शर्मा काफी शानदार लय में बल्लेबाजी के साथ साथ कप्तानी भी करते हैं, क्योंकि पहला टेस्ट महामुकाबला हारने के बावजूद भी लगातार तीन टेस्ट महामुकाबला जीतकर सीरीज भी अपने नाम कर चुके हैं। और उम्मीद करते हैं कि कप्तान रोहित शर्मा पांचवें टेस्ट महामुकाबले में भी शानदार लय में कप्तानी करते हुए टीम इंडिया को जीत दिलाएंगे। कप्तान रोहित शर्मा के साथ नंबर दो पर खेलते हुए नजर आने वाले हैं लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन यशस्वी जायसवाल, क्योंकि यशस्वी जायसवाल अभी तक इस वाले टेस्ट सीरीज में दो द्वारा शतक जड़ चुके हैं और चौथे टेस्ट महामुकाबले के पहले इनिंग में तिहत्तर रनों की महत्वपूर्ण पारी खेले थे, तो वही दूसरे इनिंग में सैंतीस रनों की। देखा जाए तो यशस्वी जायसवाल टेस्ट में भी काफी आक्रामक लय में बल्लेबाजी करते हैं और उम्मीद करते हैं कि पांचवें टेस्ट महामुकाबले में भी यशस्वी जायसवाल सेंचुरी बनाएंगे। ऐसे ही नंबर तीन पर खेलने वाले हैं युवा बैट्समैन शुभमन गिल। जी हाँ दोस्तों, शुभमन गिल चौथे टेस्ट महामुकाबले के पहले इनिंग में अड़तीस रनों की पारी खेले थे, तो वहीं पर दूसरे इनिंग में बावन रनों की ताबड़तोड़ पारी खेलते हुए टीम इंडिया को जीत दिलाए थे। और ओवरऑल देखा जाए तो शुभमन गिल टेस्ट महामुकाबले में काफी शानदार लय में क्लास लगाने के लिए जाने जाते हैं और I hope कि पांचवें टेस्ट महामुकाबले में भी शुभमन गिल काफी शानदार लय में बल्लेबाजी करेंगे। ऐसे ही नंबर चार पर खेलने वाले हैं wicket keeper batsman K L Rahul. जी हाँ दोस्तों, पांचवें टेस्ट महामुकाबले के लिए के एल राहुल पूरी तरह से फिट हो चुके हैं। तो अब ऐसे में पांचवें टेस्ट महामुकाबले में रजत पाटीदार के जगह पर के एल राहुल खेलते हुए नजर आने वाले हैं, क्योंकि रजत पाटीदार तीन टेस्ट महामुकाबला खेले जबकि इनके बल्ले से कुछ खास प्रदर्शन देखने को नहीं मिला है। जबकि चौथे टेस्ट महामुकाबले के दूसरे इनिंग में रजत पाटीदार को एक जिम्मेवारी के साथ बल्लेबाजी करनी थी और वो डक आउट हो गए थे। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए कप्तान रोहित शर्मा रजत पाटीदार की जगह पर के एल राहुल को खिलाएंगे। और देखा जाए तो के एल राहुल भी काफी शानदार लय में क्लास लगाने के लिए जाने जाते हैं। ऐसे ही नंबर पांच पर खेलते हुए नजर आने वाले हैं सरफराज खान। हालांकि देखा जाए तो सरफराज खान भी कुछ खास प्रदर्शन नहीं कर पाए थे। जी हाँ दोस्तों, चौथे टेस्ट महामुकाबले के पहले इनिंग में सरफराज खान मात्र चौदह रन बनाए थे, तो वहीं पर दूसरे इनिंग में सरफराज खान खाता भी नहीं खोल पाए थे, डक आउट हो गए थे। फिर भी दोस्तों कप्तान रोहित शर्मा नंबर पांच पर खिलाएंगे सरफराज खान को।
ऐसे ही नंबर छह पर खेलने वाले हैं wicket keeper batsman Dhruv Jurel. जी हाँ दोस्तों, चौथे टेस्ट महामुकाबले के हीरो रहे ध्रुव जुरेल ने पहली इनिंग में नब्बे रनों की महत्वपूर्ण पारी खेले थे, तो वहीं पर दूसरे इनिंग में भी उनतालीस रनों की महत्वपूर्ण पारी खेलकर गेम को फिनिश करे थे। और ओवरऑल देखा जाए तो ध्रुव जुरेल काफी शानदार लय में विकेट कीपिंग भी करते हैं और उम्मीद करते हैं कि पांचवें टेस्ट महामुकाबले में भी ध्रुव जुरेल काफी शानदार लय में बल्लेबाजी करेंगे। ऐसे ही नंबर सात पर खेलने वाले हैं बैटिंग ऑलराउंडर रविंद्र जडेजा। हालांकि चौथे टेस्ट महामुकाबले में रविंद्र जडेजा बल्लेबाजी से कुछ खास प्रदर्शन नहीं कर पाए थे, लेकिन दोस्तों पहले इनिंग में चार विकेट चटकाए थे, तो वहीं दूसरे इनिंग में एक विकेट। और ओवरऑल देखा जाए तो रविंद्र जडेजा एक कंप्लीट ऑलराउंडर के रूप में जाने जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, काफी शानदार लय में बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों करते हैं और उम्मीद करते हैं कि पांचवें टेस्ट महामुकाबले में भी रविंद्र जडेजा शानदार लय में गेंदबाजी और बल्लेबाजी करेंगे। ऐसे ही नंबर आठ पर खेलते हुए नजर आने वाले हैं रविचंद्रन अश्विन। जी हाँ दोस्तों, अश्विन भी चौथे टेस्ट महामुकाबले के पहली इनिंग में एक विकेट चटकाए थे, तो वहीं दूसरे इनिंग में पांच विकेट। और ओवरऑल देखा जाए तो रविचंद्रन अश्विन काफी शानदार लय में गेंदबाजी के साथ साथ बल्लेबाजी भी करते हैं। ऐसे ही नंबर नाइन पर खेलने वाले हैं जसप्रीत बुमराह। जी हाँ दोस्तों, पांचवें टेस्ट महामुकाबले के लिए जसप्रीत बुमराह उपलब्ध हो चुके हैं, तो अब ऐसे में आकाशदीप की जगह पर पांचवें टेस्ट महामुकाबले में जसप्रीत बुमराह खेलते हुए नजर आने वाले हैं। और ओवरऑल देखा जाए तो जसप्रीत बुमराह भी काफी शानदार लय में वेरिएशन डालते हुए विकेट चटकाने के लिए जाने जाते हैं। और I hope कि पांचवें टेस्ट महामुकाबले में जसप्रीत बुमराह शानदार लय में गेंदबाजी करते हुए विकेट भी चटकाएंगे। ऐसे ही नंबर दस पर खेलने वाले हैं चाइनामैन कुलदीप यादव। हालांकि चौथे टेस्ट महामुकाबले के पहली इनिंग में कुलदीप यादव को एक भी विकेट नहीं मिला था, लेकिन दोस्तों वहीं दूसरे इनिंग में कुलदीप यादव ने चार विकेट चटकाई थी और इंग्लैंड टीम की कमर तोड़कर रख दी थी। और ओवरऑल देखा जाए तो कुलदीप यादव काफी कम इकोनॉमी के साथ गेंदबाजी करते हुए विकेट चटकाने के लिए जाने जाते हैं। और I hope कि पांचवें टेस्ट महामुकाबले में भी कुलदीप यादव विकेट चटकाएंगे। और फाइनली नंबर ग्यारह पर खेलते हुए नजर आने वाले हैं मियां मैजिक मोहम्मद सिराज। जी हाँ दोस्तों, मोहम्मद सिराज भी चौथे टेस्ट महामुकाबले के पहली इनिंग में दो विकेट चटकाए थे, लेकिन वहीं दूसरे इनिंग में मोहम्मद सिराज को एक भी विकेट नहीं मिला था। फिर भी दोस्तों देखा जाए तो मोहम्मद सिराज पावर प्ले में काफी शानदार लय में स्विंग कराने के लिए जाने जाते हैं और उम्मीद करते हैं कि पांचवें टेस्ट महामुकाबले में मोहम्मद सिराज शानदार लय में गेंदबाजी करते हुए विकेट भी चटकाएंगे। तो दोस्तों ये रहा पांचवें टेस्ट महामुकाबले के लिए टीम इंडिया की Final Playing 11। तो ये Playing 11 आपको कैसा लगा एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और हाँ दोस्तों, आपको क्या लग रहा है कि टीम इंडिया पांचवा टेस्ट महामुकाबला जीत पाएगी या फिर नहीं, कमेंट सेक्शन में अपना कीमती राय जरूर बताइएगा।